नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel पर, जिसका नाम है Knowledge In Hindi. और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके पास भी है कोई सा भी कंप्यूटर और कोई सा भी मोबाइल और आप अपने मोबाइल को Bluetooth के ज़रिए अपने Computer Se Connect करना चाहते हो, यानी कि मोबाइल और कंप्यूटर एक साथ कनेक्ट रहे Bluetooth के ज़रिए, तो कैसे करते हैं, आइए आज की इस वीडियो में हम आपको बताते हैं। इसके लिए आपको सिंपल स्टेप फॉलो करना है, ज़्यादा मुश्किल नहीं है। सबसे पहले आपको अपना मोबाइल लेना है और यहाँ पे आपको अपने मोबाइल में सेटिंग्स को ओपन कर लेना है। सेटिंग्स को ओपन करें। सेटिंग्स को ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे मिलेगा एक ऑप्शन Bluetooth. तीसरे या चौथे नंबर पे आप इसे चालू करें और यहाँ पे आपको मिलेगा Bluetooth. यहाँ पे आप इसे चालू कर दीजिए। यहाँ पर आपको आपके डिवाइस का नाम दिखाई दे जाएगा, यानी मोबाइल का नाम। तो हमारे मोबाइल का नाम है my mobile. तो यहाँ पे आप इसे याद रख लीजिए, ये बेहद ही ज़रूरी है। इसका काम कंप्लीट हो चुका है, आप अपने मोबाइल को रख दीजिए यहाँ पे, पर आप Bluetooth बंद मत करिएगा। तो यहाँ पे हम इसे रख देते हैं यहाँ पर। फिर आपको आना है अपने कंप्यूटर की स्क्रीन पर और आपको ओपन करना है सेटिंग्स। तो विंडो बटन प्रेस करें, यहाँ पे लिखिए settings, S E double T I N G S, settings search करें और यहाँ पे आपको मिलेगा एक ऑप्शन डिवाइस, इसके नीचे होगा Bluetooth, प्रिंटर और माउस। तो यहाँ पे आप इस पर क्लिक करें और यहाँ पे आपको मिल जाएगा Bluetooth. पर अगर आपको नहीं मिल रहा है तो यहाँ पे आप विंडो बटन में जाएं और डायरेक्ट लिखें Bluetooth, B L U E, तो शायद आपको फिर भी मिल जाएगा। तो यहाँ पे हम इस पेज पे पहुँच गए हैं, आप भी इस पेज पे पहुँच जाइए। यहाँ पे आपको मिलेगा Bluetooth ऑन करने के लिए, आपको इस पर क्लिक करना है। और एक चीज़ मैं आपको बता दूं, अगर आपके कंप्यूटर में ये ऑप्शन नहीं आ रहा है तो इसका मतलब हो सकता है आपके कंप्यूटर में Bluetooth ना हो। बस आपके कंप्यूटर में विंडो 10 तो डली हुई है पर उसमें Bluetooth नहीं है। तो यहाँ पे ऑन करने के बाद आपको प्लस वाला आइकन पे टच करना है या क्लिक करना है। यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन मिलेंगे। तो सबसे ऊपर वाला ऑप्शन मिलेगा आपको Bluetooth, mic, keyboard, pens, audio and other kinds of Bluetooth device. इस पर आपको क्लिक करना है। थोड़ा सा आपको वेट करना है। यहाँ पे जो Bluetooth हैं सर्च करने लग जाएंगे जो आपके आसपास होंगे, और यहाँ पे आपको दिखा देगा आपके मोबाइल का मॉडल नंबर या जो आपने नाम रखा होगा Bluetooth में वो दिखा देगा। तो आ चुका है हमारा my mobile. इस पे आपको टच करना है या क्लिक करना है। यहाँ पे कनेक्टिंग ले रहा है, कनेक्टिंग ले रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आप देख पाएंगे कि मोबाइल में पेयर करने के लिए आ रहा है, तो आपको इस पे टच करना है यहाँ पे और पेयर वाले ऑप्शन पे टच करना है। फिर आपको कनेक्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है कंप्यूटर के अंदर और यहाँ पे आपका मोबाइल कनेक्ट होने लग जाएगा।
यहाँ पे ये कनेक्ट हो चुका है। यहाँ पे दिखा रहा है your device is ready to go. आपको डन ऑप्शन पे टच करना है और नीचे की तरफ दिखा देगा माई मोबाइल कनेक्टेड। तो ऐसे आप इसको इस्तेमाल करें और इससे आप कोई भी फ़ाइल भी भेज सकते हैं अपने मोबाइल में ब्लूटूथ के ज़रिए। जैसे कि हम यहाँ पे ये वाली फ़ोटो भेजते हैं, सेंड टू पे क्लिक करते हैं, ब्लूटूथ डिवाइस पे क्लिक करते हैं, यहाँ पे माई मोबाइल पे हम क्लिक करते हैं और नेक्स्ट कर देते हैं। और यहाँ पे हमारा जो मोबाइल है उसमें यस करने को कह रहा है, तो हम एक्सेप्ट कर लेते हैं और यहाँ पे हमारे कंप्यूटर से फ़ाइल हमारे मोबाइल में आ गई है। ऐसे आप इसको इस्तेमाल करें। और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है, हमारी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपको कोई दिक्कत आ रही है तो कमेंट ज़रूर करें।